आज की वीडियो में हम बात करेंगे urinary retention के बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, अगर आपको ये notes चाहिए तो आप हमारे telegram channel से जुड़ कर ये notes प्राप्त कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं अपने टॉपिक के बारे में, urinary retention. इसके डेफिनेशन के बारे में बात करें, इनएबिलिटी टू कंप्लीट और पार्शियली एम्प्टी द ब्लैडर। मतलब कहने का अर्थ क्या है कि जो है यूरिन, यूरिन जो ब्लैडर में है वो कम्प्लीटली ब्लैडर का या पार्शियली ब्लैडर को एम्प्टी ना कर पाना या ब्लैडर में जो है यूरिन का retention हो जाना। तो सिंपल सी अगर बात करें तो ब्लैडर में यूरिन का retention रहना, ठीक है, retention हो जाना, ठीक है। अब ये दो टाइप का होता है, एक्यूट और क्रोनिक। एक्यूट आप वर्ड से ही समझ पा रहे हो जो सडनली होगा, और इसमें क्या होगा, पेशेंट ना अगर उसका ब्लैडर फुल भी है ना तो, तो भी वो यूरिनेट मतलब यूरिन पास नहीं कर पाएगा। और इसमें क्या होगा कि अगर यूरिन पास नहीं कर पा रहा है तो उसको क्या होगा, डिस्कम्फर्ट होगा या पेन होगा, और इसको हमें इमीडिएट इमरजेंसी की भी ज़रूरत पड़ेगी। अगर हम बात करें क्रॉनिक में तो क्रॉनिक क्या होता है भाई, धीरे धीरे होगा कि पहले इतना retention होना, पहले सौ एम एल retention होना, देन टू हंड्रेड, ऐसे कर करके एक टाइम पे ऐसा होगा कि पेशेंट बिल्कुल इन अनेबल हो जाएगा कि मतलब जो है पूरा का पूरा कंप्लीट ब्लैडर को मतलब एम्प्टी करने में, ठीक है। तो ये उसकी कंडीशन आ जाएगी कि धीरे धीरे उसकी पोस्ट वॉइडल रेजिडुअल यूरिन की वॉल्यूम बढ़ती जाएगी, ठीक है। इसमें तो क्या होगा, ये होगा, ठीक है। अब इटियोलॉजी के बारे में अगर हम बात करें तो जिनको बीपीएच है, बिनाइन प्रोस्टेट हाइपरप्लेसिया या यूरिथ्रल स्ट्रक्चर के आउटलेट में ऑब्स्ट्रक्शन है, मतलब इसमें देखो अगर बीपीएच है, प्रोस्टेट ग्लैंड की इनलार्जमेंट है, आपने देखा होगा कि आपका जो यूरिनरी ब्लैडर होता है उसके नीचे यूरेथ्रा होता है, देन साइड में क्या होता है, प्रोस्टेट ग्लैंड होती है। तो उसमें अगर मैन में क्या होगा कि मेनली, जो होगा प्रोस्टेट ग्लैंड की इनलार्जमेंट हो जाएगी, जिससे क्या होगा कि जो आपका यूरेथ्रा है वो कंप्रेस्ड हो जाएगा, जिससे कि जो यूरिन है वो पास नहीं होगा, उसमें ऑब्स्ट्रक्शन हो जाना। तो ये काफ़ी रीजंस की वजह से हो सकता है रिटेंशन ऑफ, क्योंकि यूरिनरी ब्लैडर से यूरिन पास नहीं हो पा रहा है तो कहीं ना कहीं ऑब्स्ट्रक्शन तो है अगर उसमें retention हो रहा है तो, तो या तो यूरेथ्रल स्ट्रक्चर के आउटलेट में ऑब्स्ट्रक्शन होगी, या फीमेल में मेनली रेट्रोवर्टेड यूट्रस होने की वजह से या प्रोलैप्स यूट्रस होने की वजह से भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। पर इनको ना हम एग्जामिनेशन कर सकते हैं, लोकल एग्जामिनेशन से हम पता लगा सकते हैं कि हाँ भाई ये दिक्कत है या नहीं है, ठीक है। अगर हम बात करें तो कुछ ड्रग्स ऐसी होती है जिसके कारण भी retention हो सकती है, जैसे एंटी डिप्रेसेंट, एंटी हिस्टामाइन जो हम लेते हैं, या न्यूरोजेनिक ब्लैडर हो जाना, मतलब पेशेंट में क्या होगा, डायबिटीज़ मलाइटिस है, पार्किंसन डिजीज़ है, इन पेशेंट में ऑलरेडी ये प्रॉब्लम मतलब हो सकती है, न्यूरोजेनिक है। अगर हम बात करें कि भाई जो है इन्फेक्शन के कारण भी हो सकता है, प्रोस्टेट में इन्फेक्शन हो गया, ठीक है, या उसके एसोसिएटेड स्ट्रक्चर में इन्फेक्शन हो गया, सेमिनल वेसिकल भी हो गई, यूरिनरी ब्लैडर में इन्फेक्शन हो गया, तो ये भी आपका रिटेंशन कॉज कर सकते हैं, या पोस्ट ऑपरे ऑपरेटिवली, ठीक है, ये रिटेंशन हो सकता है। अब बात करते हैं, ये तो बात हो गई हमारी ईटियोलॉजी के बारे में। अब बात करते हैं क्लिनिकल फीचर्स के बारे में। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे क्लिनिकल फीचर्स में, हम आपके जो एब्डोमेन है उसका एग्जामिनेशन करेंगे। तो वो कैसा होगा, टेंडर, लार्ज ब्लैडर और डलनेस होगी उसके अंदर, ठीक है। तो ये हो गया, क्योंकि रिटेंशन हो रहा है तो आप इजीली फील कर सकते हो पर एब्डोमेन एग्जामिनेशन करके। अब बात करते हैं कि भाई क्लिनिकल फीचर्स क्या देखने को मिलेंगे हमें। अर्जेंसी मिलेगी कि मतलब फिर जो आपका यूरिन है उसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा मिलेगी, हेजिटेंसी, पेशेंट हेजिटेट करेगा यूरिन पास करने में, नॉक्चूरिया मिलेगा, मतलब नाइट में जो आपका क्या होगा, यूरिन की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। अर्जेंसी का मतलब क्या होता है, urgent desire to pass urine, मतलब पेशेंट को बार बार यूरिन पास करने का डिज़ायर होगा। अब क्यों होगा, क्योंकि भाई क्या होता है कि कहीं ना कहीं जैसे कि हमने बीपीएच के बारे में बात की थी, ठीक है, उसमें क्या होता था कि जो प्रोस्टेट का इनलार्जमेंट होने के बाद जो आपका इंटरनल स्फिंक्टर है यूरेथ्रा का, वो आधा स्ट्रेच हो जाता है और पार्शियली ओपन हो जाता है, ठीक है, जिसके कारण बार बार ड्रिपलिंग ऑफ यूरिन भी हो सकती है। इसमें एक दिक्कत ये भी हो सकती है क्योंकि आपका पार्शियली ओपन रह रहा है और जो आपका लोअर एब्डोमेन है उसमें डिस्कम्फर्ट होगा, लिथार्जी होगी और बार बार इन्फेक्शन की आपको शिकायत रहेगी, ठीक है। तो ये सारे सिम्टम्स आपको देखने को मिल सकते हैं। अब बात करते हैं इन्वेस्टिगेशंस के बारे में। तो इसमें हम क्या कराएंगे, सीबीसी कराएंगे कि भाई इन्फेक्शन के कारण तो नहीं है, ठीक है, या एल एफ एल एफ टी तो नहीं होगा इसमें, आर एफ टी होगा, ठीक है। रीनल फंक्शन टेस्ट कराएंगे हम कि किडनी सही है उसके कारण तो नहीं हो रहा है, ठीक है। पी एस ए कराएंगे, इसमें क्या होता है, पी एस ए का मतलब प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन टेस्ट, जिससे हमें प्रोस्टेट का पता चल जाता है अगर उसके कारण होगा तो, ठीक है, क्योंकि ये भी एक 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 सिम्टम्स की तरह ही है, एक नॉट ए डिजीज़ है, मतलब ये किसी ना किसी कारण कोज हो रही है, ठीक है। retention of urine का जो ब्लैडर में रिटेंशन हो रहा है वो एक वो एक सिम्टम है, जैसे कि डिसयूरिया, ठीक है, वो भी एक सिम्टम है। तो ये भी एक टाइप से सिम्टम का ही वर्क कर रहा है क्योंकि इसके काफ़ी सारे कोज है, किस कारण हो रहा है, ठीक है। अब जैसे कि पीएसए करा देंगे, यूएसजी कराएंगे, एब्डोमेन की यूएसजी कराएंगे, उससे हमें पता चल जाएगा कि भाई कहाँ पे आपका जो है आ, मतलब जो भी है, जो प्रॉब्लम है आपकी कहाँ पे है, ठीक है, ये ये चीज़ आपको पता चल जाएगी। अब बात करते हैं सीटी स्कैन भी करा सकते हैं हम इसमें। तो ये तो हो गई आपकी इन्वेस्टिगेशंस के बारे में बात। तो अब आप बात करते हैं मैनेजमेंट के बारे में। तो मैनेज कैसे करेंगे इसको, सबसे पहले हमें कैथेटराइजेशन करना है, फॉली यूरिनरी कैथेटर से हमें कैथेटराइजेशन करना है। फिर जो भी कॉज है भाई उसको ट्रीट करना है, डायबिटीज़ मेलाइटिस है उसको नॉर्मल रखना है, या जो भी कॉज है पेरिटोनाइटिस है, या सॉरी प्रोस्टेट प्रोस्टेटाइटिस है, सॉरी बीपीएच है, या जो भी है, जो भी कॉज हमने अभी बताए थे, ठीक है, जो भी आपके वो है, तो आपको वो देखना है। फिर then उसके बाद यूरेथ्रा स्ट्रक्चर की प्रॉब्लम है, प्रोस्टेटिस की प्रॉब्लम है, तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी है।
ठीक है, इसको कॉज कर देना है। अब जो आपके सिम्टम्स अगर माइल्ड है तो आपको जो प्रेसिपिटेटिंग मेडिसिन होती है वो आपको बंद कर देनी है, सबसे पहले आपको ये काम करना है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, जनरल लाइफस्टाइल की उसका एडवाइस देनी है कि भाई आपको इतना एक्सरसाइज करनी है, इतना वाटर इंटेक करना है, जो भी है आपको बताना है, ठीक है। फिर आपको अल्फा ब्लॉकर्स भी दे सकते हैं, टेम्सुलोसिन या प्राजोसिन, ठीक है, ये आप दे सकते हैं, ये अल्फा ब्लॉकर्स है। तो मॉडरेट, अगर मॉडरेट से सीवियर है तो आपको एक मेडिकल थेरेपी देनी पड़ेगी जिसमें फाइव अल्फा रिडक्टेज इनहिबिटर्स, ये हम बीपीएच में भी दे रहे थे, ठीक है, फाइनास्टेराइड, ये सारी चीज़ें आप दे सकते हैं। सर्जिकल मैनेजमेंट भी कर सकते हैं, टर्प जो है ट्रांस यूरेथ्रल रिसेक्शन, ये प्रोसीजर होता है जो हम करते हैं, ठीक है, तो ये सर्जरी भी आप कर सकते हैं। तो जो भी है आप देख सकते हैं, जो प्रॉब्लम है उसके अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। अब इसको अगर हम ट्रीट नहीं करेंगे तो क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती है, यो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस बार बार हो सकता है, रीनल फेलियर हो सकता है, यूरिनरी इनकंसिस्टेंस रह सकता है, ठीक है, और रिटेंशन हो सकता है, पोस्ट ऑब्स्ट्रक्टिव डायूरेसिस रह सकता है, ठीक है। तो ये सारी आपको कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलेगी नॉर्मली। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक ज़रूर कर दे, सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। धन्यवाद।